कहते हैं ना, सच्चे दोस्त की पहचान संकट के समय ही होती है। आखिरकार पुतिन ने ऐसी कौन सी चाल चल दी जिसके बाद चीन घुटनों पर आ गया है और चीन बातचीत करना चाहता है? आखिर कौन सी डील है और कौन सा ऐसा ऐतिहासिक फैसला है जिसको लेकर चीन मजबूर हो गया है? और न सिर्फ पुतिन ने चीन को मजबूर कर दिया, बल्कि पूरा जंग का रूप ही बदल दिया है और सिर्फ एक चाबी से अपने लिए भी सुरक्षा हासिल कर ली है, तो वहीं भारत को भी जीत दिला दी है। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार। चाचा जिनपिंग को ऐसा लगता है कि अकल दुनिया में डेढ़ है, एक जिनपिंग के पास और आधी में पूरी दुनिया है। पुतिन ने एक ऐसी चाल चली है जिसकी वजह से सारी रणनीतियां फेल हो गई हैं और चीन को मजबूर कर दिया है कि वो घुटनों पे आ गया है। भारत चीन सीमा विवाद में बहुत बड़ा मोड़ आया है। रूस इस वक्त दो तरफ समस्याओं से घिरा हुआ है। एक तो यूक्रेन उसके लिए समस्या बना है। हालांकि यूक्रेन जैसे जैसे अपना झुकाव नाटो देश की तरफ दिखा रहा है, वैसे वैसे रूस के लिए संकट बढ़ रहा है। नाटो देश के हाथ में जाने के बाद यूक्रेन का इस्तेमाल नाटो रूस के खिलाफ करेगा, ये चीज भली भांति रूस जानता है। और यूक्रेन, आप सोचेंगे एक छोटा सा देश है, फिर अचानक रूस को इतनी क्या समस्या हो रही है, रूस चाहे तो कल को यूक्रेन को वापस मिला ले। तो दरअसल रूस इसका एक बड़ा उपाय निकाल चुका है और रूस ने अब एक ऐसा उपाय निकाल लिया है कि नाटो देश चाह कर भी यूक्रेन कब्जाने के लिए बढ़ने वाले रूस को रोक नहीं पाएंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि नाटो की कमजोर नस आ चुकी है रूस के पास। नाटो के जो शक्तिशाली देश हैं, अमेरिका हो गए, ब्रिटेन हो गए, इनके अलावे यूरोप के वो देश हैं जो शक्तिशाली हैं, पावरफुल हैं, लेकिन उनकी भी कमजोरी रूस के हाथ में है। दरअसल रूस यूक्रेन पर वापस से कब्जा करना चाहता है। क्रीमिया के बाद अब यूक्रेन को हर हाल में हासिल करना चाहता है, ये दुनिया बहुत अच्छे से जान गई है। अमेरिका ने भी इस बात को कह दिया है कि यूक्रेन को हासिल करेगा रूस, लेकिन इसमें समस्या क्या है? तो समस्या ये है कि रूस जब भी यूक्रेन पर हमले के लिए बढ़ता है, यूक्रेन के पास रूस की जो सबसे कमजोर नस है वो है गैस पाइपलाइन का जाल, जो सोवियत संघ के जमाने में बिछा तब जब यूक्रेन बेलारूस रूस के हिस्सा हुआ करते थे। अब जब जब यूक्रेन तनाव में फंसता है तब तब इन गैस पाइपलाइन को उड़ाने की धमकी देना शुरू कर देता है और इस गैस पाइपलाइन का जाल जाकर बिछता है यूरोप में और जिससे बड़ी मोटी रकम कमाता है रूस यूरोप के देशों को गैस बेच बेचकर, एनर्जी और गैस बेचकर। पर रूस ने इसकी दूसरी तोड़ निकाली और सीधे सीधे northern Nord Stream two gas pipeline परियोजना को शुरू किया, जो सीधे जोड़ता है Germany और रूस को। पर अब जब Germany यूक्रेन के हालात बन रहे हैं इस तरीके के, तो बाइडेन अमेरिका और नाटो के दबाव में आकर इस परियोजना को एक्टिवेट ही नहीं कर रहा है, जिसके बाद रूस ने अपने मेन पाइपलाइन परियोजना को कर दिया है स्लो और ये कहा है कि हम आपको गैस नहीं दे पाएंगे या देंगे भी तो बहुत कम मात्रा में देंगे, जबकि यूरोप में सर्दियां शुरू होने वाली है और इस वक्त ऊर्जा का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करते हैं यूरोप के लोग। अब यहीं पर बड़ी चाल चल दी रूस ने और जैसे ही मेन स्ट्रीम को बंद कर दिया है तो यूरोप को ये दबाव दिया है कि आप चाहे तो दूसरे स्ट्रीम को ओपन कर दो। ऐसे में यूक्रेन जो ये बार-बार धमकी देता है गैस परियोजना को, गैस पाइपलाइन को उड़ा देने की, ये काम वो कर नहीं पाएगा और आसानी से यूक्रेन पर कब्जा कर लेगा रूस। तो वहीं गैस के दाम जिस तरीके से बढ़ रहे हैं उससे मजबूर होके हर हाल में Germany को नॉर्ड स्ट्रीम को खोलना पड़ जाएगा और अगर नहीं भी खोलता है तो इस एनर्जी की प्रॉब्लम खड़ी करके रूस आसानी से नाटो के प्रमुख देशों को कंट्रोल कर सकता है। अब एक तरफ जहां रूस ने एक चाल से सीधे यूरोप को मात दे दी है और अपने लिए जगह बना ली है कि बिना जंग किए ही यूक्रेन कब्जाने की उसकी मंशा आसानी से पूरी हो जाए, क्योंकि नाटो खुद में ही फंसे रह जाएंगे। तो वहीं दूसरी तरफ पुतिन ने भारत के लिए बहुत बड़ा काम कर दिया है। दरअसल आप देख सकते हैं इस वक्त भारत और चीन के बीच लड़ाई का माहौल बना हुआ है और ऐसा लग रहा है कि जंग अब हो जाए कि तब हो जाए। ऐसे हालात में पुतिन ने ये तय किया कि वो भारत की यात्रा करेंगे, यहीं से कान खड़े हो गए। अब हाल ही में चीन ने एक हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया था। इस परीक्षण के द्वारा उसने ये जताया था कि वो किसी के भी सैटेलाइट को मार सकता है, साथ ही साथ रडार को चकमा देकर सीधे वार कर सकता है। अब इसे रोकने के लिए एक ही हथियार है दुनिया में जो इस वक्त अमेरिका के पास भी नहीं है, वो हथियार है रूस के पास। और रूस का एस फाइव हंड्रेड अमेर चीन के इस हाइपरसोनिक मिसाइल का अगर ये प्रोपेगेंडा नहीं है, सच्चाई है, तो बड़ा जवाब है। जैसे ही पुतिन भारत आ रहे हैं, भारत आने से पहले ही ये बातें कही जाने लगी है और इसके लिए आधिकारिक तौर पर रूस की तरफ से बयान भी आया है कि एस फोर हंड्रेड के बाद एस फाइव हंड्रेड का खरीदार बनेगा भारत, यानी कि चीन की हाइपरसोनिक मिसाइलों का सबसे बड़ा जवाब भारत के पास होगा। वैसे आपको बता दें, आधिकारिक बयान में ये भी कहा गया कि चीन और भारत इसके हो सकते हैं खरीदार। पर आपको बता दें, चीन को कभी भी कभी भी एस फाइव हंड्रेड की एस फाइव हंड्रेड की मेन टेक्नोलॉजी देकर अपने लिए मुसीबत नहीं मोल लेगा रूस, क्योंकि रूस जानता है कि हर उस डिवाइस का और हर उस हथियार का जो रूस चीन को भेजता है रिवर्स इंजीनियरिंग होती है और इसकी भी रिवर्स इंजीनियरिंग होगी। लेकिन अब जो पुतिन आ रहे हैं भारत, कहा जा रहा है कि एस फाइव हंड्रेड को लेकर दोनों देशों के बीच डील फाइनल होगी। और एस फाइव हंड्रेड के क्या फीचर्स हैं इसका अंदाजा आप इसी से लगा लीजिए कि चीन की सारी शक्तियां इसके आगे बेकार हो जाएंगी। अब जैसे ही पुतिन आ रहे हैं भारत, और वो भी ऐसे समय में जब दोनों देशों के बीच लड़ाई है, मतलब भारत को पुतिन प्रायोरिटी दे रहे हैं, भारत को पुतिन एक अलग नजरिए से देख रहे हैं इस तनाव के वक्त, जिसे देखते हुए चीन को भी ये समझ में आ रहा है कि अगर युद्ध होता है तो उसके लिए समस्या होगी। और जो वो सोच रहा है कि रूस चीन की, रूस भारत की मदद नहीं करेगा, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। भले ही सामने से रूस न आए, लेकिन हथियारों से वो भारत की मदद करने वाला है। इसी वजह से अब चीन ने भी अपना पैंतरा बदल लिया है और आप देख सकते हैं खबरों में चीन अब बात करना चाहता है और बातचीत के जरिए सीमा विवाद को हल करना चाहता है। हालांकि चीन का ये बातचीत का प्रस्ताव काफी लंबे समय से चल रहा है। हो सकता है इस बातचीत के आड़ में चीन को थोड़ा और समय चाहिए हो अपनी तैयारियों के लिए, पर भारत भी पीछे नहीं है। भारत भी इस समय का इस्तेमाल अपनी तैयारी के लिए ही करेगा। फिलहाल फिर से दोनों देशों के बीच सैन्य स्तर पर बातचीत शुरू हो गई है और चीन ये कोशिश कर रहा है और भारत भी कि इस मुद्दे को बातचीत के जरिए हल किया जाए। पर चीन के आक्रामक व्यवहार में परिवर्तन की वजह मानी जा रही है पुतिन की यात्रा। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को एस फाइव हंड्रेड खरीद लेना चाहिए? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।